आखिर क्या है मंकी पॉक्स? अगर भारत आ जाए तो ऐसे करे बचाग। मंकी पॉक्स एक डबल स्टेंडर डियने वाइरस है जो जानवरों से इंसानों में फैलता है जिसके लक्षन चेचक जैसे होते हैं इसे लेकर एक्सपर्ट का कहना है कि चेचक के मुकाबले इलाज की दृष्टी से मंकी पॉक्स कम गंबीर है मंकी पॉक्स थी उत्पती साल 1958 में दानिश लेबोटरी में बंदरों में वाइरस की शुरुवाती खोट से हुई थी उस समय स्मॉल पॉक्स को टीके के जरिये पूरी दुनिया से साल 1989 में खत्म कर दिया गया था लेकिन कई मध्य अफ्रीकी और पश्चमी अफ्रीकी देश में मंकी पॉक्स के केस अब भी पाय जाते हैं इससे बचने के लिए आप हाथों की सफाई पर खास ध्यान दे जब यह संक्रमन फैल रहो तेब ऐसे जानवरों के संपर्ख से बचना चाहिए जो वाईरस को फैलाने का काम कर सकते हैं बीमार जानवरों से दूर रहें, उनसे डारेक्ट या इंडारेक्ट किसी भी तरह के संपर्ख से बचें साथ ही संक्रमित लोगों से भी बचने की कोशिश करें, बीमार लोगों को आईसोलेशन में रखें क्योंकि अब तक इसका कोई इलाज नहीं है।